रगों में खून फौलादी जुबां पर धार रखते हैं, रगों पर खून फौलादी जुबां पर धार रखते हैं, लड़ाई अपनों से होगर तो संग में हार रखते हैं। हिंदू हो या मुस्लिम हो नहीं परवाह हमें इसकी, हिंदू हो या मुस्लिम हो नहीं परवाह हमें इसकी, वतन पर जान लुटाए जो उसे हम प्यार करते हैं, वतन पर जान लुटाए जो उसे हम प्यार रखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रकाश वीर और आपका अपने YouTube channel Amauli friends club में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है पूरे देश में, तो आप सबको गणतंत्र दिवस की ढेरों हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, अपनी आज़ादी देश की होने के बाद इकहत्तरवां गणतंत्र ये मनाया जा रहा है। आप सबको किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है कि गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जा रहा है, क्योंकि हर व्यक्ति इस चीज़ से वाकिफ़ है कि गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जा रहा है। दोस्तों, बस इस गणतंत्र पे मैं कुछ छोटी सी अपील करूंगा कि हम सब देशवासियों को एकजुट होकर के रहना चाहिए। और जो हमें Amauli फ्रेंड्स क्लब अपना एक हमने पोर्टल स्टार्ट किया था आज से आठ दस साल पहले, आज बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। जो भी लोग देश से या अन्य देशों से जुड़े हुए हैं, क्योंकि कई देशों से लोगों के हमारे पास मैसेजेस आते हैं जो भारत के बाहर Amauli क्षेत्र के आसपास के लोग रह रहे हैं। अभी हमारे सटगवां के पास के एक एडिशनल एसपी सर हैं, वो अक्सर कॉल करते रहते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। कुछ लोग कनाडा पे, कुछ अमेरिका पे या कहीं बाहर जगह पर रहते हैं, तो उन लोगों के कॉल्स आते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। और अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से, अपने फेसबुक के माध्यम से हम आप तक कुछ जानकारियाँ पहुँचाने में अगर सक्षम हो पाते हैं तो ये सब आपका प्यार है, क्योंकि आप सबके प्यार की वजह से ही आज हम आपको ये जानकारियाँ दे पाते हैं। और इसके पीछे एक बहुत बड़ी टीम है, हमारे हमारे जो टीम है उन सबका बहुत बड़ा सहयोग है। और हमारे जो क्षेत्र के लोग हैं, हमारे क्षेत्र के जो पत्रकार बंधु हैं, उन सबका बहुत बड़ा सहयोग रहता है और बहुत ही अप्रिसिएट करते रहते हैं समय समय पर इस प्लेटफॉर्म को। और हमारा प्रयास ये रहता है कि हम अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से अगर आप तक कुछ जानकारियाँ पहुंचा पाते हैं तो हमारे लिए इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। साथ ही हमारा ये प्रयास है कि जो अपने क्षेत्र में कुछ प्रतिभाएं हैं, जो प्रतिभाएं पनप रही हैं, कुछ जो नए लोग कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जो देश हित में, समाज हित में और लोगों के कल्याण में है, वो आप सब तक किसी न किसी माध्यम से हम पहुंचा सकें। अभी हाल ही की बात है, एक हमारा वीडियो आप सब देख पा रहे होंगे कि Amauli के बलदेव के मैदान में एक हैं सैनिक देश के हमारे झाऊपुर के योगेंद्र जी, वो जो अपनी आर्मी की भर्ती होने जा रही है उसके लिए, क्योंकि अपने क्षेत्र में कोई एकेडमी नहीं है, यहाँ पे कोई ट्रेनिंग संस्थान नहीं है, तो वो शाम सुबह दोनों टाइम समय निकाल करके अपनी छुट्टियों का उपयोग किस इस तरीके से कर रहे हैं।
बहुत सारे लोग होते हैं छुट्टियां आते हैं और अपना एंजॉय करते हैं, लेकिन वो उन छुट्टियों का प्रयोग उन लोगों को जो हमारे नवयुवक हैं, जो देश की सेना में जाना चाहते हैं, उनको सिखा करके उनको किस तरीके से दौड़ना है, किस तरीके से ट्रेनिंग करना है, किस समय समय अपनी दौड़ पूरी करनी है, उन सब के लिए लगे हुए हैं। मैं योगेंद्र जी को बहुत बहुत यहाँ से सैल्यूट करता हूँ, क्योंकि वो देश में सेना के एक जवान हैं, नायक हैं इस समय, और इतना बड़ा काम कर रहे हैं, शायद सबके बस का ये काम नहीं है, बहुत ही बड़ा काम कर रहे हैं। इसी तरीके से सेना के और जवान एक शिव कुमार शुक्ल जी हैं हमारे पास में नसनिया गांव से, वो अपनी छुट्टियों में इस समय जो गांव के गरीब बच्चे हैं, जिनको पढ़ाई के लिए सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, जो परीक्षाएं आने वाली हाई स्कूल की, उनको पढ़ाने का काम कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो समाज में अच्छे काम कर रहे हैं। साथ ही अपने क्षेत्र में कुछ ऐसे नवयुवक हैं जो कविता के माध्यम से लोगों को जोड़ना चाहते हैं, उनके अंदर एक ऐसी लिखने की कला है, लेकिन एक प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा। तो हमारा प्रयास है कि आगे चल करके कुछ इस तरीके से प्लेटफॉर्म हम क्रिएट करें, जैसे कि अंतर्मन एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है। जल्द ही हम एक Amauli फ्रेंड्स क्लब का एक स्टूडियो जनरेट करना चाह रहे हैं, बनाना चाह रहे हैं। उस पर इस तरह की प्रतिभाओं को समय समय पर मौका मिलता रहेगा। जितना मुझे समय मिलता है जब मैं Amauli पे रहता रहूँगा तो मैं आप सबको इन्वाइट करूँगा उन सबको। और साथ ही जो इस तरह की और भी सामाजिक गतिविधियाँ हो रही हैं, जो लोग समाज के लिए अच्छे काम कर रहे हैं, उन सबको आप सब तक सामने लाने का प्रयास करता रहूँगा। दोस्तों, अपने क्षेत्र में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है। अभी जैसे कि अपने क्षेत्र के जो हमारे दिलीप आर्य जी हैं, उनकी एक फिल्म आने वाली है Taanashah, और उनके बारे में मैंने बहुत अपने चैनल पे ऑलरेडी पहले से ही बहुत कुछ उनका एक इंटरव्यू मैंने डाला हुआ है, और उनकी जो मूवी के ट्रेलर्स और जो टाइम टू टाइम उनके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं पूरे देश में, वो मैं लगातार आप सबको अपडेट करवा रहा हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे एक ऐसा व्यक्ति जो ज़मीन से उठ करके गया, जो एक मजदूरी करने वाला व्यक्ति था, वो आज बॉलीवुड पे छाया हुआ है। वो उसकी ददुआ जो हमारे दस्यु थे अपने बगल के चित्रकूट क्षेत्र के, उनके ऊपर एक फिल्म बनी हुई है Taanashah, उस पर वो स्क्रीन पे आपको दिखाई देंगे। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सात फरवरी को सब लोग पहुंच करके Taanashah मूवी को ज़रूर देखिए और बहुत और ज़्यादा सपोर्ट करिए, अपने मित्रों को फॉरवर्ड करिए। जो हमारा इंटरव्यू पड़ा हुआ है उसको देखिए, उनके लाइफ के बारे में उन्होंने बताया किस तरीके से अपनी ज़िंदगी में उन्होंने संघर्ष किया, क्या किया, किस तरीके से वो आज पहुँचे हैं वहाँ तक, उन सारी चीज़ों को आप देखिए, अपने मित्रों को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को फॉरवर्ड करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से अपील करिए कि उसको पहुँच करके देखें। ऐसी बहुत सारी प्रतिभाएं अपने क्षेत्र में हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म न मिलने के कारण लोग पहुंच नहीं पाते वहां पर। उस व्यक्ति ने इतना संघर्ष किया और वहां तक वो पहुंचे। ऐसे अपनी क्षेत्र के भी एक जादूगर हैं अरविंद जी। अरविंद जी देखिए कि अभी मुंबई पे एक मैजिक शो हुआ था, वहाँ पर उनको बुलाया गया और उन्होंने वहाँ पर अवार्ड भी प्राप्त किया। तो उनके अंदर भी प्रतिभा और प्रतिभा उनको वहाँ तक लेके गई। बहुत सारे ऐसे हैं यहाँ पे अपने क्षेत्र में देखता हूँ मैं, कुछ मित्र हैं जो भी यूट्यूब पे कुछ वीडियोस बना के डालते हैं और उन्होंने शुरुआत करी है, उनको मैं बहुत ज़्यादा मैं बोलना चाहूँगा कि बहुत अच्छा कर रहे हैं। और आप हम देख पाते हैं कि बहुत सारे अपने मित्र हैं जो अन्य क्षेत्रों में काम करना चाह रहे हैं, तो बिल्कुल आप आगे बढ़ कर के आइए। और अगर आपके अंदर कोई ऐसी प्रतिभा है जिस जो हमारे माध्यम से लोगों तक पहुँच सकती है, तो बिल्कुल आप हमसे संपर्क करिए और हम प्रयास करेंगे कि आपकी इस प्रतिभा को हम लोगों तक पहुंचा सकें। साथ ही मैं चाहता हूं आप सबका अगर सहयोग इस पे मिलता रहे तो बहुत ही अच्छा होगा। और हम लोग ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति सेना पे लड़ने जाएगा, हर व्यक्ति सीमा पे कुछ ऐसा काम करेगा जिससे जो देश हित पे होगा। हम लोग देश के लिए यहाँ रहकर भी देश की सेवा कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम अपने देश में सफाई पे विशेष ध्यान देंगे, हम लोग रिश्वतखोरी को कम करेंगे, घूसखोरी को कम करेंगे, साथ ही समाज के लिए कुछ ऐसा करेंगे जो बहुत ही अच्छा हो, तो इससे बड़ी देश सेवा कुछ नहीं हो सकती है। दोस्तों इस तरीके से हम आपसे जुड़ते रहेंगे और इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस की एक बार फिर से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार।